जय श्री राधे राधे। मित्रों, आज मैं बहुत अच्छी सी जानकारी लेकर आया हूँ स्त्री राजयोग। जिस स्त्री के सब शुभ ग्रह केंद्र स्थान में हो और पृष्ठोदय राशि में हो तथा मनुष्य राशि में होकर सातवें स्थान में हो तो वह बहुत धन से युक्त, शांत स्वभाव वाली, सुंदर पुत्र से युक्त रानी होती है। केंद्रे च सौम्या यदि पृष्ठभाजा पापाः कलत्रे चा मनुष्य रासो रागी भवेत स्त्री बहुकोशयुक्ता नित्यम प्रसन्नता च सपुत्रिणी च। और मित्रों, जिस स्त्री के उच्च राशि यानी कन्या बुध लग्न में हो, बृहस्पति ग्यारहवें स्थान में हो तो वह पृथ्वी पर स्त्रियों में बहुत ही प्रसिद्ध होती है, यानी वह राजा की सुंदर रानी होती है और जिसे पति से प्रेम और पति को पत्नी से प्रेम होता है। जिस स्त्री के एक बृहस्पति में खड वर्ग में शुद्ध हो और केंद्र में स्थित हो तथा चंद्रमा से देखा जाता हो तो वह धन पुत्रों से युक्त पुष्ट नितंब वाली होती है। कर्कोदये सप्तमगे पतंगे जीवेन दृष्टि परिपूर्ण देहा विद्याधरी चात्र भवेत प्रधानाः रागी गतारीर बहुपुत्र पौत्रा। जिस स्त्री का कर्क लग्न में जन्म हो, सूर्य सातवें हो और बृहस्पति से देखे जाते हों तो वह रानी पूर्ण शरीर वाली विद्याधरी श्रेष्ठ शत्रु रहित और विशेष पुत्र पौत्रों से युक्त मानी गई है। और जिस स्त्री के जन्म समय में खड वर्गों में से तीन वर्ग शुद्ध हों तो वह रानी होती है। चार वर्ग शुद्ध होने से जगत में विख्यात होती है और पांच शुद्ध होने से देव विमान पर बैठने वाली त्रैलोक्यनाथ की स्त्री की तरह होती है। जिस स्त्री के जन्म लग्न से एकादश स्थान में चंद्रमा और सातवें स्थान में बुध से युक्त शुक्र हो तथा गुर से देखा जाता हो तो वह संपूर्ण जनता से प्रशंसित विख्यात कीर्ति जिसकी ऐसी रानी होती है। तो मित्रों, एक छोटी सी अच्छी सी जानकारी मैं आपको देता हूँ कि जातक विचार में स्त्री पुरुष के कुंडली का भाव समान होता है, किंतु स्त्री की कुंडली यानी महिला की कुंडली में जन्म लग्न व चंद्रमा से सातवें स्थान पर पति का माना गया है। जो चंद्र लग्न से सातवां स्थान पड़ता है उस पर से सौभाग्य योग पति के शरीर का विचार किया जाता है। तो मित्रों, ये हमारी छोटी सी जानकारी आपको अगर अच्छी लग रही हो तो हमारा चैनल आप देखते रहिए, शेयर करते रहिए, कमेंट करते रहिए। धन्यवाद मित्रों।